बसपा सांसद दानिश अली पर की गई रमेश बिधूड़ी की टिप्पणी ने हंगामा कर दिया था, जिसके बाद रमेश बिधूड़ी ने आखिरकार माफी मांग ली है। बीजेपी सांसद ने संसदीय समिति से कहा कि दानिश अली के खिलाफ की गई टिप्पणी के लिए रक्षा मंत्री ने खेद प्रकट किया है और उन्हें भी इस बात पर खेद है। कहा जा रहा है कि बिधूड़ी के खेद प्रकट करने के साथ ही समिति इस मामले को खत्म कर सकती है। सूत्रों के मुताबिक दानिश अली भी समिति के सामने पेश हुए। उन्होंने इस आरोप को खारिज किया कि उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणियां कही थी। आपको बता दें कि रमेश बिधूड़ी चंद्रयान थ्री की सफलता पर संसद में बोल रहे थे। इस दौरान उन्होंने पीएम मोदी सरकार की तारीफ की। इसके बाद उन्होंने रमेश बिधूड़ी की इसके बाद दानिश अली ने रमेश बिधूड़ी की बात को बीच में रोकते हुए उठकर कुछ सवाल उठाए, जिसके बाद भाजपा सांसद ने अपशब्द भाषा का इस्तेमाल किया, जिसके बाद वो वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हुआ। विपक्षी सांसद रमेश बिधूड़ी के खिलाफ कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। इससे पहले भी दानिश अली संसद में गले में तख्ती लटकाते हुए नजर आए और उन्होंने भाजपा पर हमला बोला। अब देखना यह है कि इस फैसले पर समिति क्या फैसला लेती है।